नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। 18 नवंबर सन 2017 शनि अमावस्या महोत्सव है। दर्द आपके पास तो दवा है देवाधिदेव शनिदेव, और है समस्या आपके पास तो समाधान है देवाधिदेव। श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत है। करिए शनि भगवान का दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। शनिधाम आने के लिए दिल्ली छतरपुर मेट्रो स्टेशन से निःशुल्क बस सुविधा है और ये व्यवस्था के आर मंगलम वालों की तरफ से, के आर मंगलम एजुकेशन ग्रुप है। आइए श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में और करिए शनि भगवान के दर्शन कि आपका कल्याण हो। नमो नारायण। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर् साक्षात पारब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सदगुरु तुम हूँ दयालो, दाता तुम हूँ दयालो, तुम लग मेरी दौड़। जैसे काग जहाज को सूझे और ठोड़। गुरु को कीजिए दंडवत कोटि कोटि प्रणाम, कीटन जाने भृंग को गुरु कर ले आप समान। गुरु पैया लागो नाम लखाय दीजो रे, गुरु पैया लागो नाम लखाय दीजो रे। जन्म जन्म का सोया मेरा मनवा, सब दन मार जगाए दीजो रे। गुरु पैया लागो नाम लखाय दीजो रे। ओ गुरु पैया लागू नाम लखाय दीजो रे। गुरु पैया लागू नाम लखाय दीजो रे। घट अंधियारा नयन नहीं सूझे, ज्ञान का दीप जलाय दीजो रे। गुरु पैया लागू हो दाता पैया लागू, प्रभु पैया लागू, गुरुवर पैया लागू, नाम लखाय दीजो रे। विष की लहर उठत घट भीतर, अमृत बूंद चुआय दीजो रे।
ओ गुरु पैया लागू नाम लखाय दीजो रे। गुरु पैया लागू नाम लखाय दीजो रे। हे दाता, आपके चरणों में यही प्रार्थना रही और इसी भाव को लेकर मैं आपकी शरणागत आया हूँ। हे मेरे मालिक, हे मेरी मौला, हे मेरी सरकार, ये भीतर का अंधकार जब तक नहीं मिटेगा मेरे दाता, तब तक दिखाई नहीं देगा। ये माया का अंधकार, ये मोह का अंधकार, ये क्रोध का अंधकार, ये घृणा का अंधकार, ये अहंकार का अंधकार, बिना आपकी कृपा मेरे प्रभु मिटना संभव नहीं है। ये मेरी मौला, मैं तो आपके चरणों का दास हूँ। ये मेरी सरकार, ये दया आपने ही की थी, वरना मैं तो भटक रहा था, इस संसार में भटक रहा था दाता, इस माया मोह के चक्कर में फंसा हुआ था। आपने कृपा करी, आपने रहम की, आपने अपनी कृपा बरसाई अरे दाता ये ज्ञान रूपी खजाना दिया। लेकिन हे मेरे प्रभु, हे मेरे गुरु महाराज, मेरे पे दया करना कि मैं इस ज्ञान का भजन भी कर सकूं, क्योंकि ज्ञान लेने से कुछ नहीं होता है दोस्तों, ज्ञान का भजन करने से सब कुछ होता है। मैं ज्ञान का भजन कर सकूं, मैं ज्ञान का आनंद ले सकूं, आपकी कृपा मेरे पे बनी रहे। इसलिए मैंने, मैं ये बोल बोल है मेरे, ये ये तो सदगुरु कबीर के परम शिष्य धर्मदास जी महाराज जी ने गाया था कबीर साहब के लिए। मैं अपने गुरु महाराज जी के सिर चरणों में अपने भावों में रख रख रहा हूं कि दया करना दाता। ये ये विष, ये माया रूपी विष, अहंकार रूपी विष, ये घृणा रूपी विष, ये वासना रूपी विष मेरे भीतर में है दाता। वो उस अमृत का बूंद, वो शब्द ब्रह्म, अमृत ब्रह्म, ज्योति ब्रह्म, नाद ब्रह्म, जो ज्ञान का अद्भुत सार है, हे दाता, ये ज्ञान मेरे भीतर में प्रकट हो, मेरे पे दया करना, कृपा करना। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना जीवन की झोली में खुशियां लाने का मुख्य आधार है साथियों। इससे बड़ा कोई साधन नहीं होगा जीवन में कि हमारे भीतर में, हमारी झोली में, हमारी जीवन की झोली में खुशियां आ जाए। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना से हर पल को कैसे त्योहार बना जाए, हर पल को कैसे पर्व बना जाए, हर पल को कैसे दिवाली की तरह मना सकें, प्रयास ये कर रहा था मैं।
दाता, जीवन का हर पल पर्व और त्योहार बन जाए, स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना का प्रसाद उन्होंने मुझे दिया और मैं आपको समझा रहा हूं एक पोस्टमैन की तरह। मेरा कोई ज्यादा रोल नहीं है, पोस्टमैन का कोई रोल नहीं होता है। आप सबके चरणों का दास हूं, मनुष्य हूं, मानवेतर गुण है और मेरी कोशिश रहती है कि मैं आप लोगों के साथ हृदय के भावों को बांटूं। जो हमारी गाड़ी पटरी से उतर गई है, जो हमारी तकदीर बिगड़ गई है, बिगड़ी तकदीर को दोबारा कैसे सुधारा जा सकता है, कैसे अंतर्मन की यात्रा से आनंद लिया जा सकता है, क्योंकि अंतर्मन की यात्रा करके ही आनंद होने का मुख्य आधार स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना है। कैसे भीतर की यात्रा करे और भीतर की यात्रा में स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना का कैसे सहारा ले, इसलिए मैं आपके साथ थोड़ी देर रहूंगा, क्योंकि वास्तव में उनकी कृपा से, उनकी दया से, ये उनका आशीर्वाद था मेरे ऊपर कि स्वदर्शन क्रिया योग साधना का अभ्यास करके जीवन की हर पल को मैं अनुभव कर सका आनंद के। कष्टों से भरा हुआ जीवन था, उलझा हुआ जीवन था, कथनी और करने में बड़ा फर्क था। सारा संसार जानता है कि मैं एक साधारण सा व्यक्ति, बातें बहुत बड़ी बड़ी करता था, लेकिन मेरे पास कुछ नहीं था। बचपन से संन्यासी हूं, लेकिन जब गुरु महाराज मिले, कृपा भई, दया भई, और गुरु महाराज जी की दया से ही भगवान शनिदेव का आशीर्वाद मिला और स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना का अनुभव करने का सुअवसर मिला। गुरु महाराज जी की दया भई, उनके आदेश से सर्वप्रथम में देवाधिदेव शनिदेव के भरम भय और भ्रांति को मिटाने के लिए पूरे पूरे उनतीस वर्ष मैंने पूरे राष्ट्र से चर्चा करी है कि भगवान शनिदेव से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। मुझे लगने लगा कि मेरे राष्ट्र के लोग देवाधिदेव शनिदेव को अपने आराध्य की तरह हर घर, हर गली, हर मोहल्ला, हर हृदय जब मनाने लगा, अब मुझे लगा कि हृदय की प्यास ज्ञान से कैसे तृप्त हो। मैं आपके सामने अपने गुरु महाराज जी के प्रसाद यानी स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना को लेकर आया हूं। इसका अभ्यास जरूरी है। जिनको, जिनके पास ये ज्ञान है, मैं उनसे कहना चाहूंगा ज्ञान लेने से कुछ नहीं होता, ज्ञान का अभ्यास करना पड़ता है। और जिनके पास स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना का अनुभव नहीं है, जानकारी नहीं है, मैं उनसे कहूंगा कि इस युक्ति को जानने का प्रयास करिए। ये जीवन को संतुलन करने की अद्भुत कला है, अद्भुत विधा है, लेकिन इसका अभ्यास करना पड़ेगा। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना सच में जीवन के हर पहलू को बदलने में यह युक्ति समर्थ है। इसका अभ्यास जारी रखें, गहराई में उतरने का प्रयास करें। और गुरु महाराज जी को साक्षी मानकर मैंने इसका अभ्यास किया, उसका परिणाम ये रहा है कि नियमित अभ्यास करने से, नियमित अभ्यास करने से आप इस साधना के मार्ग पर आगे बढ़ते रहेंगे और आगे बढ़ते हुए बड़ी आसानी से अपनी तकदीर को पुनः चमा सक, चमका सकते हैं। क्योंकि ये साधना माइंड को साइलेंट करती है। और माइंड साइलेंट कब होगा? जब शरीर, मन और आत्मा का अलाइनमेंट बन जाएगा। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना मन, शरीर और आत्मा का अलाइनमेंट तैयार करती। और जब शरीर, मन और आत्मा अलाइनमेंट हो जाते हैं, उनमें संतुलन हो जाता है, तो माइंड साइलेंट हो जाता है, शून्य हो जाता है, संतुलित हो जाता है, आनंद से भर जाता है। इस साधना के बादशाह, स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना के बादशाह, ज्योतिर्ब्रह्म, नाद ब्रह्म, अमृत ब्रह्म, शब्द ब्रह्म, इसके बादशाह परम प्रातेश्वर परम श्रद्धेय परमहंस मेरे गुरु महाराज जी हैं। उन्होंने जो मुझे दिया मैं वही बताने जा रहा हूं आप। प्रॉब्लम क्या क्या हम लोग सत्य से विचलित हो गए और असत्य से जुड़ गए। हमारी दूरी हमसे हो गई है। इसलिए स्वावगाहन स्वदर्शन साधना के माध्यम से अपने पांचों प्राणों को बैलेंस करना होता है। जो आपका रीजनिंग माइंड है, जो आपका लॉजिकल माइंड है, रीजनिंग और लॉजिकल माइंड से बियॉन्ड एक दूसरा माइंड है जिसे हम सटल माइंड कहते हैं, उसे जानना होगा। मन को तर्क से अनंत की ओर ले जाने की साधना है स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना। आपको इन दो अंतर को जानना होगा। किसी भी गाड़ी को चलाने के लिए यदि गाड़ी पेट्रोल की है तो पेट्रोल चाहिए और गाड़ी डीजल की है तो डीजल चाहिए। इसी तरह जीवन को चलाने के लिए प्राण चाहिए और प्राणों का अमृत डालती है यह साधना। लेकिन क्या कि हमारे पास बाहरी ज्ञान बढ़ गया है और जो जो बाहरी ज्ञान बढ़ेगा तर्क जन्म लेगा, और जब तर्क होंगे तो उसको शांत करने के लिए लॉजिकल माइंड चाहिए, रीजनिंग माइंड चाहिए।
तर्क इतने हो गए कि हम स्वयं तनाव में आ गए। तो उस लॉजिकल माइंड को शांत करने की साधना है स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना जो मैं दे, देने जा रहा हूं आपको। पूरा ब्रह्मांड हमारे भीतर समाये, उसको प्रकट करने की साधना आज बताने जा रहा हूं। पहले से भी बता रहा था और पिछले कई सालों से बताते आ रहा हूं। जो लोग मेरे सामने बैठे हैं वो अच्छी तरह इसको समझ ले, जैसे मैंने समझाया आपको। अब आपको इसका अभ्यास करना, जो लोग मुझे चैनल के माध्यम से सुनेंगे उनसे मैं कहना चाहता हूं कि आप जुड़िए मेरे से, मैं जानता हूं वो आपको बता दूंगा। क्योंकि यदि नियम और निर्देशन में साधना करेंगे तो इनर स्ट्रेंथ है ना, ये समझ में आएगी। और ठीक से जानना ही इनर, नियमों को ठीक से जानना ही इनर स्ट्रेंथ है, इनर एबिलिटी है। बाहरी शक्तियों को, बाहरी गुणों को हमने अपने ऊपर हावी कर दिया। हमें भीतर के गुणों को जानना होगा, भीतर की शक्तियों को जगाना होगा। और ये साधना स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना भीतर की शक्तियों को जगाती है। माफी चाहते हुए, क्योंकि अंतर्मन की गहराइयों की चर्चा कर रहा हूं, आत्मज्ञान की चर्चा कर रहा हूं, स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना की चर्चा कर रहा हूं, सिद्धों की दुनिया की बात कर रहा हूं और चाहता हूं कि राष्ट्र का हर नागरिक सिद्धों की दुनिया में रहे और संसार के कर्तव्य को निभाते हुए उस सिद्धत्व को प्राप्त करे। इसलिए कुछ कह देता हूं, मैं किसी का अपमान नहीं कर रहा हूं, किसी को भी बुरा लगता तो क्षमा। हम बोलना सीख गए हैं, हम वक्ता तो बहुत हो गए हैं पर रियलिटी से परे हो गए हैं। उस रियलिटी से जुड़ना बहुत जरूरी है, आउटर से इनर की ओर आना बहुत जरूरी है। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया साधना है आउटर से इनर आना, बाहर से भीतर की ओर मुड़ने का नाम है स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना। The journey to inner world. बाहरी जगत को एक्सप्लोर कर दिया है मगर भीतरी जगत को जाना ही नहीं है। पटरी अनबैलेंस हो गई और जीवन की पटरी चाहे रेल की पटरी जब तक समानांतर नहीं होगी जीवन हिचकोले खाते रहेगा और एक्सीडेंट की संभावना रहती है। साथियों, यदि पटरी में थोड़ा भी इधर उधर हो जाए तो एक्सीडेंट हो जाएगा। जीवन इसलिए उतार चढ़ाव में रहता है क्योंकि हमारी पटरी अनबैलेंस है। तो the journey to inner world की ओर हम कम गए, बाहर की यात्रा हमने खूब कर ली। बाहर की यात्रा और भीतर की यात्रा यदि संतुलित हो, इसी का नाम स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना। जो लोग आप मेरे सामने बैठे हैं, मैंने बहुत कुछ आपको समझाया है।
और जो लोग मुझे सुन रहे हैं, मैं उनसे कह रहा हूं कि मित्र होने के नाते मैं आपको भी समझा दूंगा। उसे पहचानना होगा, उसे जानना होगा, यही जीवन, जीवन का मूल, उसका परम तत्व, उसे जानना होगा। हम वर्बल हो गए, हम बोलते बहुत हैं, हम विवादों की सोचते हैं, हम विरोध पैदा करते हैं। इस विचार विरोधों में, विचारों में, बोलने के चक्कर में, बाहरी जगत में रहने के चक्कर में इनर रियलाइजेशन की हमारे भीतर में कमी आ गई। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना इनर रियलाइजेशन की साधना है, ये भीतर की यात्रा है, आंतरिक यात्रा है। और आंतरिक यात्रा के अपने लॉज है, अपने प्रिंसिपल है, उन्हें समझना भी जरूरी है, ठीक से ऑब्जर्व करना भी जरूरी है। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना संपूर्ण जीवन का दर्पण है मेरे भाई। मैं ये कहूंगा कि स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना इनर माइक्रो माइक्रोस्कोप है, जीवन का आधार है। स्वावगाहन स्वदर्शन क्रिया योग साधना जीवन के बेसिक स्ट्रक्चर को संतुलित करती है। ये the journey to inner world, outer to inner की तरफ मोड़ने जा रहा हूं। और आप लोग यदि ध्यान से इस साधना में डूब जाएंगे तो आप महसूस करेंगे भीतर का खजाना बड़ा अद्भुत है। और जब आप साधना में डूबने लगेंगे तो भीतर की धाराएं बदलने लगी। भीतर से बाहर जा सके ये नहीं समझा रहा हूं मैं, बाहर से भीतर आ सके ये समझाना जानता हूं मैं। श्वासों की डोर कई दिनों से चर्चा कर रहा हूं। श्वासों की डोर मन के मोती आत्मा का इत्र। गुरु महाराज जी ऐसे ही भी कहते थे भाई, श्वासों की डोर मन के मोती और आत्मा का इत्र, इन्हें पिरोकर जीवन की माला बनती है। आत श्वासों की डोर मन का मोती आत्मा तक इत्र, इन्हें पिरोकर जीवन की जो माला बनाता है परमात्मा। परमात्मा कैसे जीवन की माला बनाता है? तो श्वासों की डोर, मन का मोती और आत्मा का इत्र, इन तीनों को जोड़कर सुंदर माला बनाई है परमात्मा। पर हम अपने ही हाथों से इस माला को तोड़ देते। कृपा भाई सदगुरुदेव महाराज की। इसीलिए तो कहता हूं कि चरणारविंदम गोविंदम नमामि, गुरुदेव शरण गुरुदेवम नमामि। जब सदगुरु महाराज मिलते हैं ना, सौभाग्य से बड़े भाग्य सदगुरु में पावा, भाग्य बड़े सदगुरु में पावा और भाग्य बड़े सत्संग में पावा, बड़े भाग्य में मानुष तन पावा। ये तीनों में ही भाग्य, ये नहीं कहा कि भाग बड़े महल में पावा, गाड़ी में पावा, पद में पावा, ये संतों ने नहीं कहा भाग बड़े मानुष जीवन पावा, बड़े बड़े भाग्य पाई संत का। और बड़े भाग से सदगुरु महाराज मिलते हैं। सदगुरु महाराज बिखरी हुई माला को पुनः पिरो देते हैं। बड़े भाग्य से मिलती हैं सदगुरु महाराज की शरण। मैं सदगुरु महाराज की बात कर रहा हूं, आप समझने की कोशिश करिएगा। सदगुरु महाराज, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरम, गुरु साक्षात पार ब्रह्म तस्मै श्री, जो शब्द का बोध कराए, जो नाद का बोध कराए, जो अमृत का बोध कराए, जो ज्योत का बोध कराए, भीतर में घट, जो घट के पट खोले, सब घट मेरे सांवरा सुनी सहजन कोई, और बलिहारी वा घट की जागट प्रगट होई। भीतर के पर में प्रगट करे, घट के पट खोल दे। नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। 18 नवंबर सन 2017 शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। दिल्ली और एनसीआर के लोगों से मेरा निवेदन है, श्री शनिधाम शनि तीर्थ असोला फतेहपुर आने के लिए छतरपुर मेट्रो स्टेशन से निःशुल्क बस सेवा है। और ये बस सेवा के आर मंगलम ग्रुप, जो एजुकेशन का ग्रुप है के आर मंगलम, उन लोगों की ओर से। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेट्रो का प्रयोग करें। छतरपुर मेट्रो से आपको निःशुल्क बस की सुविधा रहेगी शनिधाम आने और वापस छोड़ने के लिए। नमो नारायण।